नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, भारत एक ऐसी मिसाइल को टेस्ट करने जा रहा है जो युद्ध के समय में चीन पाकिस्तान को अंधा बनाकर रख देगा। और ये मिसाइल ऐसी है कि दुश्मन को पलक झपकने का भी समय नहीं देगी। और इस मिसाइल का टारगेट होंगे दुश्मन के बड़े से बड़े एयर डिफेंस सिस्टम और उनके रडार। और इस मिसाइल के बारे में जानने से पहले जो चैनल पर नए हैं, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबा लें, साथ में घंटी वाले आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि मैं हर रोज इस चैनल पर डिफेंस से जुड़ी खबरें लेकर आता हूं और वो सभी खबरें आप तक पहुंचती रहें, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि किसी भी आर्मी के लिए रडार सिस्टम्स कितना महत्वपूर्ण और अभिन्न अंग की तरह हैं, और अगर इन्हीं रडार सिस्टम को सेना से हटा लिया जाए तो दुनिया की कोई भी सेना हो उसे अपनी तरफ आती हुई मिसाइलों का पता ही नहीं चलेगा। और जब आर्मी की तरफ आ रही मिसाइलों के बारे में पता नहीं चल पाएगा तो वह आर्मी अपने देश की सुरक्षा कैसे कर पाएगी इन मिसाइलों से। और अगर दुश्मन के इन्हीं रडार सिस्टम्स को तबाह कर दिया जाए तो दुश्मन देश एक तरीके से अंधा बन जाएगा। और उसके बाद आप चाहे फाइटर जेट से हमला करें या फिर मिसाइल से, दुश्मन को जरा भी भनक नहीं लगेगी। और अब इसी कड़ी में भारत ने एक ऐसा हथियार बनाकर तैयार कर दिया है जो दुश्मन को भनक लगे बिना उनके रडार सिस्टम्स को तबाह करेगा। और अब चीन को चारों खाने चित करने के लिए drdo ने एक नई मिसाइल को उतार दिया है। उस मिसाइल का नाम है रुद्रम मिसाइल। और इसी मिसाइल को टेस्ट करने के लिए drdo ने नो टाइम भी जारी कर दिया है। तो आपको बता दूं कि रुद्रम एक रडार डिस्ट्रक्टिंग मिसाइल है जो अपने मोनोलिथिक माइक्रोवेव सर्किट के जरिए दुश्मन के रडार को थोड़ी देर के लिए जाम करके उन्हें तबाह कर देती है, ताकि वायुसेना की बॉम्बर फ्लीट बिना किसी रोक टोक के तबाही मचा सके। और इस missiletest की खास बात यह होगी कि drdo इस मिसाइल को लास्ट लिमिट यानी कि मिसाइल की फुल पावर के साथ टेस्ट करेगा। मतलब साफ है कि इस बार रुद्रम मिसाइल को मैक्सिमम रेंज तक टेस्ट किया जाएगा। और इस बार drdo इस रुद्रम मिसाइल को 2.2 मैक की स्पीड से टेस्ट करेगा। वहीं आपको बता दूं, इस मिसाइल की मौजूदा रेंज 250 किलोमीटर तक है, लेकिन इस वाले टेस्ट में रुद्रम मिसाइल को 300 या फिर 350 किलोमीटर तक टेस्ट किया जा सकता है। और अगर यह टेस्ट सफल होता है तो हमारी सेना लद्दाख में बैठे-बैठे ही चीन के होतान एयरबेस में मौजूद हाई तकनीक वाले रडार भी इस मिसाइल से बच नहीं पाएंगे। और इस बार के टेस्ट में ऐसे ही और भी परीक्षण किए जाएंगे जिनका खुलासा टेस्ट होने के बाद ही हो सकेगा। वहीं अगर S four hundred missile defence system की बात करूं तो बिना रडार के यह सिस्टम सिर्फ एक मिसाइल लॉन्चर ही बनकर रह जाएगा। और इसमें जो nine one N six radar लगे हैं वो इतने पावरफुल हैं कि कोई टारगेट साढ़े चार हजार पर सेकंड की स्पीड से भी उड़ान भर रहा हो तो भी ये रडार उसे 390 किलोमीटर के एरिया में कहीं भी ट्रैक कर लेंगे। तो आप समझ गए होंगे कि ये रडार की कितनी ज्यादा अहमियत होती है। इसलिए चीन को ये अच्छे से मालूम है कि रडार सिस्टम कितना अहम होते हैं, इसलिए चीन ने भारत से लगी सीमा के पास बहुत ही पावरफुल रडार्स को लगा रखा है, ताकि भारत के छोटे से छोटे ड्रोन से लेकर बड़े से बड़े फाइटर जेट को जल्द से जल्द डिटेक्ट किया जा सके। और यही कारण है जो drdo Rudram missile का टेस्ट करने जा रहा है। और जैसे ही इस मिसाइल का टेस्ट होता है, मैं आप सभी लोगों को इस पर अपडेट जरूर दूंगा। अब आप लोगों का क्या कहना है इस मिसाइल पर कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मैं जैसे ही कोई अपडेट दूं आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। धन्यवाद।